हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में Vibhor Steel Tubes IPO के सेकेंड डे Subscription के बारे में। आज दोस्तों दूसरा दिन था इस मेन बोर्ड IPO का और कितना ज़्यादा दूसरा दिन सब्सक्राइब हुआ ये हम समझने वाले हैं, बिकॉज आपने खुद ही देखा था जो फर्स्ट डे का डेटा था वो अपना आप में काफ़ी शानदार था और सेकेंड डे उससे भी ज़्यादा शानदार रहता हुआ नजर आया। कितना रहा है वो आपको इस वीडियो में पता चलेगा, लेकिन उससे पहले अभी तक फ्रेंड्स अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। So friends, Vibhor Steel Tubes IPO का आज सेकंड डे था और सेकंड डे भी अब कंप्लीट हो चुका है। अब ये इशू का सिर्फ एक दिन और बाकी है जो है कल का, यानी फिफ्टींथ ऑफ फरवरी, जब आप इस इशू में पैसा लगा सकते हैं। कुल मिला के दोस्तों दस रुपये की इसकी फेस वैल्यू है, वन फोर्टी वन से वन फिफ्टी वन रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है। बट आप सबको पता ही है अगर आपको IPO चाहिए तो आपको वन फिफ्टी वन रुपीज़ या फिर याद रखिएगा अगर आप रिटेल में लगा रहे हैं तो कट ऑफ प्राइस आपको सिलेक्ट करनी है, तभी जाकर दोस्तों आपको शेयर मिलेगा अगर अलॉटमेंट आएगा। अदरवाइज आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगी ऐसे ही, बिकॉज अगर आप गलत यहाँ पर अपना, अ, क्रेडेंशियल्स डाल देते हैं। लेकिन जैसे मैंने कहा 99 शेयर्स आपको कुल मिलाकर मिलते हुए नजर आएंगे। 72.17 करोड़ का दोस्तों ये IPO है और ये पूरा का पूरा फ्रेश इशू है और लिस्टिंग कहाँ पर होगी, बीएसई, एनएसई दोनों के ऊपर। इस IPO में एक लॉट लगाने के लिए आपको कुल मिला के 14,949 रुपीज़ पे करने पड़ेंगे। रिटेल में आप मैक्सिमम 13 लॉट्स तक अप्लाई कर सकते हैं, जिसके लिए आपको one lakh ninety four thousand three hundred thirty seven lots, sorry, three hundred thirty seven rupees आपको पे करने पड़ेंगे। बट अगेन जो मैंने आपको कल भी कहा था वापस बताता हूँ कि अगर आप रिटेल में मैक्सिमम 13 लॉट्स भी लगाएंगे और अगर आपका अलॉटमेंट आ भी जाता है तो आपको 13 लॉट्स नहीं मिलेंगे, एक ही लॉट मिलेंगे, बिकॉज जब ओवर Subscription हो जाता है तो आपको मैक्सिमम टू मैक्सिमम एक ही लॉट मिल सकता है रिटेल कैटेगरी के अंदर। अगर आपको ज़्यादा लॉट्स चाहिए तो आपको स्मॉल कैटेगरी में जाना पड़ेगा, जिसके लिए आपको 14 लॉट्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। 1386 शेयर्स आपको कुल मिलाकर वहाँ पे अप्लाई करने हैं और उधर आपको पे करने पड़ेंगे two lakh nine thousand two hundred eighty six rupees. But अगर इससे भी आपको आगे जाना है तो आपको बिग एच नाइन कैटेगरी में जाना पड़ेगा, जिसके लिए आपको 67 लॉट्स मिलेंगे। कुल मिलाकर जिसकी वैल्यू होगी ten lakh one thousand five hundred eighty three rupees. अब दोस्तों बात करते हैं Subscription के ऊपर। तो सबसे पहले फर्स्ट डे का Subscription देखते हैं। क्यूआईबी पोर्शन करीबन कल तक 3.81 टाइम सब्सक्राइब हो गया था। एचएनआई पोर्शन या फिर एनआईआई पोर्शन करीबन 52.14 टाइम सब्सक्राइब हो गया था। Retail portion three, sorry, thirty five point seventy one times यानी ऑलमोस्ट 35.71 टाइम्स के आसपास सब्सक्राइब हो गया था। एम्प्लॉय कैटेगरी 30.22 टाइम सब्सक्राइब हो गई थी एंड कुल मिलाकर 30.12 टाइम्स ये IPO पहले दिन सब्सक्राइब होने में कामयाब हो गया था। अब ज़रूर देखिए इशू का, क्योंकि साइज स्मॉल है तो Subscription का नंबर काफ़ी बड़ा दिखता है, बट 30 गुना पहले दिन हम ये ओवरऑल कह सकते हैं कि IPO में आपको Subscription देखने को मिल गया था, जो अपने आप में लाजवाब था। लेकिन सेकंड डे कैसा रहा है चलिए अब ये देख लेते हैं। तो शुरुआत करते हैं क्यूआईबी कैटेगरी से। तो कल तक 3 गुना सब्सक्राइब हुई थी, बट आज 9 गुना सब्सक्राइब हो चुकी है, यानी हमको कल से ज़्यादा पैसा आज क्यूआईबी की तरफ से आता हुआ नजर आया। कुल मिलाकर nine lakh fifty thousand share offer किए गए, लेकिन eighty six lakh thirty four thousand nine hundred seventy eight shares के लिए एप्लीकेशन आ चुकी है। कुल मिलाकर 130 करोड़ दोस्तों अभी तक हम कह सकते हैं क्यूआईबीज़ की तरफ से इस इशू में डाल दिए गए हैं। और याद रखिएगा क्यूआईबीज़ मेजरली आखिरी दिन पैसा लगाते हैं, तो अभी तो उनका जो सबसे इंपॉर्टेंट डे है यानी कल का दिन वो बाकी है और उसमें हमको ये देखना है कि कितना Subscription जो है वो क्यू आई बीज की तरफ से आता है। इसके बाद दोस्तों जो कैटेगरी आती है वो है नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स की। करीबन 268.68 टाइम ये पोर्शन सब्सक्राइब हो गया। आप देख सकते हैं एच एन आईज ने आज सबसे ज़्यादा यहाँ पर आ, मुझे चौंकाया बिकॉज इतना ज़्यादा पैसा एच एन आई ने दो दिनों में लगा दिया है, यानी जो हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स हैं उनके द्वारा इस प्रकार से पैसा लगाया जा रहा है। Seven lakh twelve thousand four hundred ninety one share offer किए गए थे एंड कुल मिला के nineteen crore fourteen lakh thirty four thousand three hundred twenty shares के लिए ऑलरेडी एप्लीकेशन आ चुकी है। ये कंबाइन है big H N I small H N I. कुल मिला के अभी तक एच एन आई से जो पैसा आया है वो है दो हज़ार आठ सौ नब्बे करोड़। इसमें अगर मैं बात करता हूँ बिग एच एन आई तो उन्होंने दो सौ बावन गुना इस इशू को सब्सक्राइब कर दिया है, यानी almost one eight zero eight crore के आसपास का जो पैसा है वो लगा दिया गया है बिग एच एन आई की तरफ से। Four lakh seventy four thousand nine hundred ninety five share offer किए गए और यहाँ पर ग्यारह करोड़ ऑलमोस्ट बारह करोड़ हम कह सकते हैं राउंड ऑफ यहाँ पे करके अगर बात करते हैं तो बारह करोड़ शेयर्स के लिए एप्लीकेशन लगा दिया है। वहीं स्मॉल एच एन आई ने तीन सौ एक गुना, जी हाँ, three hundred one point six seven times दोस्तों स्मॉल एच एन आई ने पैसा लगा दिया है। कुल मिला के one zero eight one point eight seven crore जो है वो स्मॉल एच एन आई ने यहाँ पर पैसा लगा दिया है। कुल मिला के सात करोड़ सोलह लाख शेयर्स के लिए एप्लीकेशन जो है वो स्मॉल एच एन आई ने अभी तक लगा दिया। तो ये दिखाता है कि इस IPO को जो Subscription मिल रहा है वो अपने आप में काफ़ी फंटास्टिक है। हाँ ज़रूर आपको मैंने बता दिया इतना ज़्यादा Subscription दिखता क्यों है, बिकॉज IPO का साइज है बस 72 करोड़ का है और वो 72 करोड़ में से भी याद रखिएगा सबको अलग अलग पोर्शन मिलता है, राइट। ऐसा नहीं कि 72 करोड़ पूरा मिलता है। तो इसलिए बाकी रिटेल कैटेगरी कुल मिला के 96.19 टाइम, सबसे इंपॉर्टेंट रिटेल पोर्शन 96 टाइम सब्सक्राइब हो चुका है। कुल मिला के sixteen lakh sixty two thousand share offer किए गए थे एंड 15 करोड़ 99 लाख शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आ चुकी है, यानी ऑलमोस्ट 2414 करोड़ रुपए जो है वो यहाँ पर लगा दिए गए हैं। किसके द्वारा? रिटेल के द्वारा। इस इशू के अंदर इस प्रकार का दमदार पैसा जो है वो निकल के आया है इस इशू के अंदर। बट सबसे बढ़िया बात क्या है कि देखिए पैसा इस प्रकार से आ रहा है तो यहाँ पर आपको लिस्टिंग गेन भी उस प्रकार का होता हुआ नजर आएगा। बट अगेन मेरे हिसाब से अगर दो दिनों में इतना सब्सक्राइब हो रहा है तो कल मैं रिटेल को देखता हूँ अराउंड करीबन ये 140 से 150 गुना के आसपास टोटल मिलाकर रिटेल पोर्शन सब्सक्राइब होगा। यानी आपको यही है कि 150 में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट मिलता हुआ नजर आने वाला है, इस तरीके की चांसेस यहाँ पर क्रिएट होंगे। एंड जिस तरीके से स्मॉल चेन्नई ने small Chennai second day category ये जो सब्सक्राइब हुई है, ये मेरे हिसाब से कल तक ऑलमोस्ट 400 गुना के पास जा सकती है। इस प्रकार का Subscription यहाँ पर आ सकता है, इस प्रकार का आ, मेरी एक्सपेक्टेशंस है। टोटल मिलाकर जो आज दोस्तों एम्प्लॉय कैटेगरी है उनके द्वारा 84 टाइम्स, अब ये बहुत ज़्यादा थोड़ा सा अजीब है बिकॉज एम्प्लॉय कैटेगरी 84 टाइम्स इस इशू को सब्सक्राइब कर चुकी है। या तो हो सकता है कि देखिए कोई आम रिटेल गलती से एम्प्लॉय कैटेगरी में लगा रहा है, ये गलती उसकी हो सकती है, या फिर ये हो सकता है कि दोस्तों जो कंपनी की एम्प्लॉयज़ है वो इस प्रकार से पैसा लगा रहे हैं, ज़्यादा ज़्यादा लॉट्स लगा रहे हैं, जो मुझे थोड़ा सा मतलब अजीब लगता है, क्योंकि हाँ ये बात ज़रूर है कि twenty nine thousand five hundred two share भी ऑफर किए गए, तो इसलिए हो सकता है, but thirty seven crore fifty lakh सिर्फ एम्प्लॉय की तरफ से आ चुके हैं। टोटल मिलाकर 108 गुना ये दोस्तों इशू जो है वो दो दिन में हमको सब्सक्राइब होता हुआ देखने को मिला है। 5473 करोड़ ओवरऑल आ चुके हैं। मेरे हिसाब से इस इशू में करीबन 15,000 करोड़ के आसपास आने की एक्सपेक्टेशंस है, 15 से 20 हज़ार करोड़ के आसपास आ सकते हैं अगर दोस्तों क्यू आई बीज अच्छा पैसा लगाते हैं, जो मुझे देखना है कल, बिकॉज क्यू आई बी जैसे मैंने कहा था आपको कल वाले वीडियो में भी कि क्यू आई बीज मेजरली छोटे आई पी ओज में ज़्यादा पैसा नहीं लगाते, तो 100 गुना 120 गुना सब्सक्राइब कर सकते हैं, बट उससे ऊपर अगर निकलते तो बात अजीब, मतलब बात अपने आप में अजीब नहीं अच्छी हो जाएगी, मैं आपको ये कहूँगा, बिकॉज यहाँ पे क्यू आई बीज भी छोटे इशू में पार्टिसिपेशन कर रहे हैं। बट स्पेसिफिकली दो दिनों में आप देख सकते हैं फर्स्ट डे 30 गुना सब्सक्राइब हुआ था और आज 108 गुना सब्सक्राइब हुआ है, यानी ये दिखाता है कि दोस्तों इशू को बहुत तगड़ा रिस्पांस मिल रहा है हर एक कैटेगरी के द्वारा। बाकी आप लोग भी बताइए कि आप लोगों ने अप्लाई किया है कि नहीं किया है। देखिए मेरा व्यू सिंपल है, मैं खुद अप्लाई ज़रूर करूंगा इस इशू में, सिंपल सी बात है, for listing gain. Long term की बात नहीं करता मैं अभी ज़्यादा, रीज़न सिंपल है बिकॉज दोस्तों छोटी कंपनीज़ को समझना बहुत मुश्किल होता है और उनके अंदर देखिए ज़्यादा बेहतर ये रहता है कि अगर लिस्टिंग गेन मिल रहा है तो लेकर निकल जाए, उसके बाद जाके अगर कंपनी को एनालाइज करिए, एटलीस्ट अपना प्रॉफिट सेव करिए, सबसे इंपॉर्टेंट है। बट प्रॉफिट वही है कि जब आएगा जब हमको अलॉटमेंट मिलेगा, वो बात अलग है। बाकी अगर मैं बात करता हूँ इसकी करंट ग्रे मार्केट के ऊपर, तो इसकी ग्रे मार्केट में भी काफ़ी उतार चढ़ाव है। करेंटली 72.85% दोस्तों आपको ग्रे मार्केट दिख रही है। अब देखिए ग्रे मार्केट में बहुत उतार चढ़ाव मैं जब कह रहा हूँ तो 79% तक कल थी, गिरावट से 72% हुई, उससे पहले 86% तक दोस्तों ग्रे मार्केट गई है। तो 86% से सीधे 72% आ चुकी है बाजार की गिरावट के कारण। तो ये ज़रूर हमको होप करना है कि बाजार अब और ज़्यादा ना टूटे, बिकॉज उसका असर दोस्तों ग्रे मार्केट पर देखने को मिल रहा है। बट लेट्स सी होता क्या है। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना। बाकी आप लोगों ने अप्लाई किया है कि नहीं किया है ये जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.